क्लास टीचिंग के इस वीडियो में आपका स्वागत है। कक्षा बारह जीव विज्ञान के क्रम में इस इकाई का नाम है पारिस्थितिकी। पारिस्थितिकी के अंतर्गत जीव और समष्टियाँ नाम से जो अध्याय है, इस अध्याय को हम लोग इस वीडियो के अंतर्गत पढ़ाई करेंगे। अध्याय का नाम है जीव और समष्टियाँ। इकाई का नाम है पारिस्थितिकी, इकोलॉजी। इस अध्याय के अंतर्गत आप पारिस्थितिकी की परिभाषा और अर्थ पढ़ेंगे, जीव व इसका पर्यावरण पढ़ेंगे, अजैव कारकों के प्रति अनुक्रियाएँ पढ़ेंगे, अनुकूलन क्या है, समष्टियाँ क्या हैं, जा जीवन वृत्त और विभिन्नताएँ, समष्टि पारस्परिक क्रियाएँ आदि टॉपिक पर अध्ययन करेंगे। आइए सबसे पहले इस अध्याय का परिचय देखते हैं। पारिस्थितिकी। पारिस्थितिकी मनुष्य के इतिहास के प्रारंभ से ही उससे घनिष्ठता से जुड़ी हुई है। पाषाण युग और उससे पहले ही भी जो है मनुष्य को अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए अपने पर्यावरण की जानकारी प्राप्त करना आवश्यक होता था। उसे ये जानना ज़रूरी होता था कि उसके आसपास कौन से पेड़ पौधे हैं, कौन से जीव जंतु हैं, कौन से कारक उसके शक्ति के रूप में है, किस कारक से वो अपनी क्षमताओं में वृद्धि कर सकता है और लगातार मनुष्य पर्यावरण से अपने लाभ के लिए कुछ न कुछ प्राप्त करता रहा है, पर्यावरण का वो दोहन करता रहा है और पर्यावरण से वो संबंधित रहा है, प्रकृति से बहुत कुछ प्राप्त करता रहा है, प्रकृति के साथ खिलवाड़ करता रहा है। अपने स्वार्थ के लिए मनुष्य ने प्रकृति का अत्यधिक दोहन करते हुए उसको बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ रखी है। यद्यपि आज भी इस पर्यावरण को बचाए रखने के बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, परंतु मनुष्य इस तरफ़ विचार नहीं कर रहा है। यद्यपि धीरे धीरे स्थितियाँ बदल रही हैं, आज के तथाकथित रूप से सर्वाधिक सभ्य सुसंस्कृत जंतु मानव का अपने अस्तित्व को बचाए रखने के लिए पर्यावरण की और गहरी समझ की आवश्यकता है।
आज व्यक्ति पर्यावरण के प्रति जागरूक तो है, पर वो ध्यान नहीं देता है। यद्यपि स्कूलों, कॉलेजों में पर्यावरण के अध्ययन को अनिवार्य बनाया गया है, परंतु मनुष्य अध्ययन तो कर लेता है, पर आचरण में उसका अमल नहीं करता है। तो ध्यान दीजिए, पर्यावरण को बचाना, इसका संरक्षण करना, ये हम सबकी ज़िम्मेदारी है। इस पृथ्वी पर जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं, प्राकृतिक वस्तुएँ हैं, वो सब एक दूसरे से संबंधित हैं। सब एक दूसरे पर निर्भर हैं। बिना प्राकृतिक परिस्थितियों के संतुलन में रहते हुए जीवन का कोई अस्तित्व तो नहीं रह जाएगा। इसलिए प्रकृति की जो अनमोल धरोहरें हमको प्राप्त हुई हैं, उनको संजोना, संभालना, संरक्षित करना हम सबका फ़र्ज़ बनता है और ये हमारे जीवन के लिए ही फ़ायदेमंद है। किसी और का नहीं लाभ है इसमें। इसमें मनुष्य का हित है। इसीलिए इन सबको संभाल के रखना चाहिए। आगे ध्यान दीजिए, पारिस्थितिकी क्या है? पारिस्थितिकी देखिए, दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ एक शब्द है। पारिस्थितिकी को अंग्रेज़ी में इकोलॉजी कहा जाता है। आइकोस तथा लोगोस, ये दो शब्द ग्रीक भाषा के शब्द हैं, इनसे मिलकर के बनता है इकोलॉजी। इकोलॉजी का अर्थ होता है घर अथवा निवास स्थान तथा अध्ययन, यानी निवास स्थान का अध्ययन विज्ञान के जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है, विज्ञान की उसी शाखा को पारिस्थितिकी या इकोलॉजी कहा जाता है। अर्नेस्ट हेकल के अनुसार जीवधारियों के कार्बनिक तथा अकार्बनिक वातावरण और पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं। ध्यान दीजिए, फिर से हम बता दे रहे हैं, जीवधारियों के कार्बनिक तथा अकार्बनिक वातावरण। अब कार्बनिक क्या है, अकार्बनिक क्या है? जीवधारियों के चारों ओर का जो वातावरण है, जिसमें कार्बनिक पदार्थ भी हैं और अकार्बनिक पदार्थ भी हैं, उनसे जीवधारी का इंटरेक्शन होता रहता है।
तो वो वातावरण जो है वो कार्बनिक तथा अकार्बनिक वातावरण है और जीवधारी है। तो एक तरफ़ जीवधारी और दूसरी तरफ़ कार्बनिक तथा अकार्बनिक वातावरण। तो दोनों के जो पारस्परिक संबंध होते हैं उसी के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहा जाता है। ठीक है? यूजीन ओडेम के अनुसार प्रकृति की संरचना एवं प्रक्रिया का अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है। प्रकृति की संरचना तो प्रकृति की संरचना क्या है? इसमें सजीव है, निर्जीव है, यही संरचना है प्रकृति की, इसके अलावा तीसरा तो कुछ है नहीं। सजीव और निर्जीव दोनों के बीच में घनिष्ठ संबंध है। आप श्वसन क्रिया करते हैं, श्वसन के लिए आप हवा लेते हैं, हवा सजीव है कि निर्जीव है? निर्जीव है। तो बिना आ, हवा के आ, कोई भी सजीव ज़िंदा रहेगा क्या? तो इसका मतलब जीवन जो है निर्जीव घटकों पर निर्भर करता है। जीवन का कुछ न कुछ संबंध निर्जीव घटकों से है। तापमान है, ये भी निर्जीव घटक है, मृदा भी निर्जीव घटक, इस तरह के अभी आगे हम चर्चा करते हैं विस्तार पूर्वक। तो प्रकृति की संरचना में सजीव और निर्जीव दो तरह के घटक हैं। तो इन घटकों का आपस में क्या संबंध है, इनकी क्या प्रक्रिया है, इसी का अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है। और भी हमारे जीव वैज्ञानिक टेलर ने बताया था, जीवों को अपने वातावरण के संबंध का ज्ञान इकोलॉजी कहलाता है। भारतीय पारिस्थितिकी वैज्ञानिक आर मिश्रा, इन्होंने बताया जीवों की संरचना, क्रियाओं तथा कारकों के मध्य होने वाली अंतः क्रियाओं को पारिस्थितिकी नाम दिया गया। देखिए, बार बार सभी वैज्ञानिक एक ही बात बता रहे हैं, वो अपने शब्दों में थोड़ा हेर फेर करके, लेकिन सभी परिभाषाओं का सार एक ही जैसा निकल रहा है। यहाँ पर भी जीवों की संरचना, उनकी क्रियाओं तथा कारकों, कारक क्या, वही अजैविक कारक और कुछ जैविक कारक के मध्य में होने वाली जो अंतः क्रियाएँ होती हैं, अंतः क्रियाएँ मतलब पारस्परिक निर्भरता, उसी को पारिस्थितिकी कहा जाता है। वेबस्टर वेबस्टर के अनुसार जीवधारियों व उनके पर्यावरण के बीच के संबंधों की समग्रता व तरीकों का अध्ययन इकोलॉजी कहलाता है। ये अलग अलग परिभाषाएँ हैं अलग अलग वैज्ञानिकों के द्वारा, लेकिन सभी परिभाषाओं का सार, इनका जो मौलिक बात है वो एक ही निकल के आ रही है। हुँ? जीव के चारों ओर स्थित जीवित व अजीवित वस्तुएँ ही उसका पर्यावरण बनाती हैं। जीव की अनुपस्थिति में ये शब्द अपनी सार्थकता खो देता है। पृथ्वी का वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल, ये सब भौतिक पर्यावरण बनाते हैं। जीव आपस में तथा अपने पर्यावरण के घटकों से पारस्परिक क्रिया करता है।
ओडम ने इकोलॉजी की एक और बेहतरीन परिभाषा दी है, जिसे पर्यावरण जीव विज्ञान कहते हैं। हम्म ओडम ने ओडम ने इसे पर्यावरण जीव विज्ञान कहा है। जीव का पर्यावरण से जो संबंध है, वो आपको यहाँ पर दर्शाया गया है। एक जीव दूसरे जीव से संबंधित होता है, हैं? और कोई भी जीव वायुमंडल से संबंधित है, जलमंडल से संबंधित है, स्थलमंडल से संबंधित है, कोई भी जीव है। देखिए, हम सब वायुमंडल में रहते हैं, वायु प्राप्त करते हैं। जीवधारी जलमंडल में भी पाए जाते हैं, जलीय स्रोतों में। जीवधारी स्थलमंडल में भी पाए जाते हैं। और ये वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल, ये तीनों कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों से मिलकर के बने हुए हैं। ये अजैविक घटक हैं और ये जैविक घटक हैं, जीव हैं, ये जैविक घटक हैं, ये सब निर्जीव हैं, ये सब अजैविक घटक हैं। तो जैविक घटक और अजैविक घटक, ये दोनों मिल करके संसार का निर्माण करते हैं, है ना। इनके इनके बीच में आपस में क्या संबंध हैं, क्या प्रक्रियाएँ हैं, क्या एक दूसरे की निर्भरता है, इसी को कहा जाता है पारिस्थितिकी। ठीक है, इकोलॉजी, याद रखिएगा। आप यहाँ पर पढ़ेंगे पारिस्थितिकी व संगठन के स्तर, ecology and levels of organisation. संगठन के स्तर का मतलब होता है कि जिसकी जहाँ से शुरुआत होती है, फिर वो संगठित होकर के आगे और, और बड़ा होता है, फिर और बड़ा होता है, फिर और बड़ा होता है ना, तो उसके हर स्टेप पे नाम भी बदल जाते हैं। तो जो नाम बदलते चले जाते हैं, तो इन सभी स्तरों को ही स्तर कहा जाता है, सभी लेवल्स को। हम्म। जैसे जीवधारियों में क्या होता है, सबसे छोटी इकाई जीन होती है और जिनके चारों तरफ कोशिकांगक और जीव पदार्थ सब संयोजित होकर के कोशिका का निर्माण करते हैं। एक से अधिक कोशिकाएँ संयुक्त होकर के अगला स्तर बनाती हैं, उसको अंग कहते हैं। और एक से अधिक अंग मिलकर के फिर संपूर्ण जीवधारी का निर्माण करते हैं। जीवधारियों से समान प्रकार के जीवधारी का जो समूह होता है उसको समष्टि कहा जाता है। और समान तथा असमान, यानी एक से ज़्यादा जब समष्टियाँ आपस में इंटरेक्शन करती हैं तो उससे द्वारा निर्मित स्तर को समुदाय नाम दिया जाता है।
जीन जो होते हैं वो जिस तंत्र का निर्माण करते हैं उसको आनुवंशिक तंत्र कहा जाता है। ये जीन्स का बड़ा संगठन है, दूसरा स्तर है। कोशिकाएँ संगठित होकर के एक तंत्र का निर्माण करती हैं तो उसको कोशिका तंत्र कहा जाता है। अंगों के संयोजन से, जैसे किसी पर्टिकुलर एक काम को संपादित करने के लिए बहुत से अंग मिल करके काम करते हैं, उस काम को मिल करके करते हैं। हम्म, तो उन अंगों के तंत्र को कहा जाता है अंग तंत्र। मान लीजिए पाचन तंत्र है, तो पाचन तंत्र में क्या होता है, बहुत सारे अंग मिल करके है पाचन क्रिया को संपन्न करते हैं। तो इसमें आपका मुंह, जीभ और ग्रासनाल, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, मलाशय, अग्न्याशय, बहुत सारे अंग मिल गए ना। तो बहुत सारे अंगों के मिलने से जो तंत्र बना उसको कहा गया अंग तंत्र। एक से अधिक अंग तंत्र इसी तरह से सामूहिक रूप से जीवीय तंत्र बनाते हैं। समष्टियों से समष्टि तंत्र निर्मित होता है। एक समष्टि ये है, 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 तो ये सब क्या हो गया, समष्टि तंत्र हो गया। हम्म? समुदाय और ऊर्जा, जब ये मान लीजिए कि ये मानव समष्टि है, ये पशु समष्टि है, ये पक्षियों की समष्टि है, ये पौधों की समष्टि है, तो इस तरह से ये सारी जो समष्टियाँ हैं मिल करके फिर इनको जो अगला स्टेप में नाम दिया जाता है समुदाय कहा जाता है, हैं? एक से अधिक प्रकार की समष्टियाँ जब मिल गई तो उसको समुदाय कहा जाता है। समुदाय और ऊर्जा मिल करके जो तंत्र निर्मित करती हैं उसको कहते हैं पारिस्थितिक तंत्र, क्योंकि इन सब में एक दूसरे से आपस में अंतःक्रियाएं होती हैं, इंटरेक्शन होते हैं, एक दूसरे पर इनमें डिपेंडेंसी होती है, निर्भरता होती है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि पारिस्थितिकी मूल रूप से कुल चार स्तरों, पहला जीव, दूसरा समष्टि, तीसरा समुदाय और चौथा जीनोम से संबंधित है। यहाँ पर एक शब्द और आता है जीवोम। जीवोम क्या है? बायोम या जीवोम? हम्म? किसी पर्टिकुलर स्पेस में जो जीवधारी होते हैं, या इस तरह से कह लीजिए कि हम्म, स्पेशल ऐसे जीवधारियों का जो समूह है जो उसी एरिया में रहता है, उससे अलग दूसरे एरिया में जाएगा तो उसको अनुकूलन में कठिनाई आएगी, उसको जीवन यापन में कठिनाई आएगी। वो किसी क्षेत्र विशेष के लिए अनुकूलित है और उस क्षेत्र विशेष में ही रह सकते हैं। तो वो एक जो बहुत बड़ा भूभाग होता है उसमें पाए जाने वाले जितने भी जीवधारी होते हैं तो वो सब मिला करके उसको एक नाम दिया जाता है जीवोम या फिर बायोम। जैसे अब आप समझ लीजिए कि पहाड़ों पर है तो जो पहाड़ों पर पाए जाने वाली वनस्पतियाँ होती हैं, जो वहाँ पर पाए जाने वाले जंतु होते हैं, पोलर बियर होते हैं, वॉलरस होते हैं, सील होते हैं, उनको आप राजस्थान में ला करके रखिए तो नहीं रह सकते ना। तो वहाँ का एक अपना माहौल है, वहाँ की अपनी परिस्थितियाँ हैं, और वैसी परिस्थितियाँ संसार के दूसरे हिस्से में नहीं मिलती हैं। तो वहाँ ध्रुवों पर जो जितनी दूर तक वो एक जैसी जलवायु, एक जैसा वातावरण है, तो उसको एक जीवोम कहा जाएगा। इस तरह से आप राजस्थान में ले लीजिए तो पूरे राजस्थान में जैसा वातावरण है और वहाँ के जो जीवधारी वहाँ के प्रति अनुकूलित हैं, वहाँ के जो वनस्पतियाँ वहाँ के प्रति अनुकूलित हैं, तो वो पूरी सर्किल उस पूरी सीमा रेखा के अंतर्गत जितना भी क्षेत्र आएगा, वहाँ के जीवधारी, वहाँ के पूरा समुदाय, तो वो पूरा एक बायोम कहलाएगा, वो एक जीवोम कहा जाएगा, ठीक है ना। तो इसी तरह से आ, हमारे यहाँ कुछ जीवोम के उदाहरण यहाँ पर दिए गए हैं। हुँ? तो अब आप जीवोम समझ गए होंगे ना, किसी क्षेत्र विशेष में वहाँ के अनु अनुसार जो है अनुकूलित जीव जातियाँ, वहाँ की वनस्पतियाँ, वहाँ का पूरा समुदाय जो होता है, जो अन्यत्र कहीं स्थापित करने पर वो सुगम नहीं महसूस करेगा, असंगत हो जाएगा, तो वही पर्टिकुलर एरिया जो होगा वो एक बायोम कहलाएगा, एक जीवोम कहलाएगा। कुछ प्रमुख बायोम के नाम यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे टुंड्रा और चापारल, उष्णकटिबंधीय सवाना, घास के मैदान, रेगिस्तान। हम्म, अभी हमने बताया नहीं रेगिस्तान राजस्थान वाला, तो ये तो राजस्थान का उदाहरण दिया, इसके अलावा और भी संसार में कई रेगिस्तान हैं। तो रेगिस्तान में जो प्रजातियाँ जीवन यापन कर सकती हैं वो अन्य किसी मैदानी भाग या पहाड़ी भाग में सुगमता से जीवन यापन नहीं कर सकती हैं। तो रेगिस्तान एक अपना जीवोम है, सर्दी की जगह में रहने वाले जो एक विशाल भौगोलिक एरिया है उसका वो अपना एक अलग जीवोम है, पहाड़ों पर पाया जाने वाला जो जीवन है वो सब अपना अलग जीवोम है। इस तरह के संरचनाओं को जीवोम कहा जाता है।
किसी भी जीवन की प्रकृति और विस्तार का निर्धारण निम्नलिखित कारकों के द्वारा किया जाता है। वहाँ के वर्षा, ताप का परास, टेम्परेचर की रेंज है। जैसे भारत का तापमान परिवर्तनशील रहता है, मई जून में अलग है तापमान, नवंबर दिसंबर में तापमान अलग है। भारत में ही कई राज्य ऐसे हैं जहाँ पर पूरे वर्ष भर तापमान एक जैसा रहता है। आप महाराष्ट्र को देख लीजिए, राजस्थान को देख लीजिए, वहाँ का तापमान कुछ अलग है। आंध्र प्रदेश, दक्षिण भारत का तापमान अलग होता है। इसी तरह से बाहर निकलिए तो अमेरिका का तापमान वर्ष के कई महीनों में बहुत कम होता है। इंग्लैंड में बहुत ही कम होता है। हम्म, वर्ष में आठ महीने वहाँ पर ठंडी पड़ती है, चार महीने गर्मी होती है और हल्की गर्मी होती है, ज़्यादा गर्मी नहीं होती है। तो इस तरह से ताप रेंज जो होती है, टेम्परेचर रेंज, ताप का परास, अक्षांश और ऊंचाई, ये अक्षांश और ऊंचाई जो है समुद्र तल से ली जाती है। बैरियर्स और मृदा की प्रकृति, वहाँ की पाई जाने वाली मिट्टी जो है, ये इतने कारक हैं जो किसी भी जीवन की प्रकृति को निर्धारित करते हैं। हाँ, जैवमंडल क्या है? जैवमंडल किसको कहा जाता है? ये प्रश्न पूछा जाता है। What do you know about जैवमंडल, बायोस्फीयर? बायोस्फीयर क्या है, जैवमंडल क्या है? देखिए, पृथ्वी के सभी जीवधारी और उनके अजैविक पर्यावरण। अजैविक पर्यावरण क्या है? अभी हम पीछे बता चुके हैं, वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल, ये सब मिल करके जिस मंडल का निर्माण करते हैं उसी को जैवमंडल कहा जाता है। सभी जीवधारी और जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल, ये सब मिल करके जो मंडल का निर्माण करते हैं। निर्माण करते हैं क्या, वो निर्माण हो ही गया भाई। जहाँ भी जल में या स्थल में या वायु में जहाँ तक जीवधारी पाए जाते हैं वो सब मंडल जो है जीवमंडल है, बस। इसके बाद में जीव और उसका पर्यावरण। किसी भी स्थान पर ताप की तीव्रता व अवधि में हुए वार्षिक बदलाव वहाँ के विभिन्न मौसमों के कारण होते हैं। जैसे हमारे भारत में उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जब तापमान कम होता है तो सर्दी का मौसम आ जाता है, तापमान थोड़ा सा बढ़ता है और बढ़ता है तो गर्मी का मौसम आ जाता है, फिर थोड़ा सा तापमान कम होने लगता है, बरसात का मौसम आया और तापमान कम हुआ, बसंत का मौसम आया और तापमान कम हुआ, जाड़े का मौसम आया। तो इस तरह से तापमान की जो परास होती है, तो तापमान का रेंज होता है, तीव्रता होती है, उसी के कारण मौसम में बदलाव आता है।
ताप में ये बदलाव आते क्यों हैं? इसके लिए पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा करना और पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन करना। दूसरी बात, पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुका होने के कारण सौर विकिरण में आई भिन्नता। तीसरा कारण होता है ताप के इन परिवर्तनों के साथ साथ वार्षिक बरसात। ये सब जो है जीवों के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तापमान तथा वर्षा ये किसी भी स्थान की वनस्पति का निर्धारण करते हैं। ध्यान रखिएगा, आपसे ये प्रश्न पूछा जाता है, किसी स्थान की वनस्पति का निर्धारण करने वाले कारक बताइए। तो दो कारक तो यहाँ आपको मिल गए, तापमान और वर्षा। किसी भी क्षेत्र के वनस्पति का निर्धारण वहाँ के तापमान और वर्षा के अनुसार होता है। ज़्यादा वर्षा है या ज़्यादा तापमान है, राजस्थान में तापमान ज़्यादा है, वर्षा कम है। दक्षिण भारत में तापमान कम है, वर्षा ज़्यादा है, तो वहाँ के वनस्पति दूसरे प्रकार की है और राजस्थान की दूसरे प्रकार की है। इसी तरह से हिमाचल में तापमान कम है, वर्षा ज़्यादा है, तो वहाँ की वनस्पति दूसरी तरह की है। ये दो कारक निर्भर निर्धारित करते हैं कि किसी स्थान की वनस्पति कैसी होगी। पर्यावास, पर्यावास क्या है? आप थोड़ा सा देखिए, इसको अंग्रेजी में हैबिटेट कहते हैं और हैबिटेट कभी नहीं बदलता है, हैबिटेट हैबिटेट ही लिख के आएगा। अब यहाँ पर ये आवास भी हो सकता था, इसको आवास लिख देते तो सबकी समझ में आ जाता, तो आप आवास तो इसकी परिभाषा लिख लेते, लेकिन यहाँ पर्यावास लिख दिया तो इसको समझ में नहीं आएगा आपको। ऐसो पर्यावास ये नया शब्द आ गया, ये ये कुछ नया कुछ नहीं है। आवास की परिभाषा अगर आपको पता है तो उसी को पर्यावास कहते हैं, बस अंग्रेजी में उसी को हैबिटेट कहते हैं। किसी जीव के रहने का स्थान उसका पर्यावास कहलाता है। जैसे मेढक तालाब और पोखर में होता है, बाघ वन में रहता है, तोता वृक्ष पर रहता है। तो किसी भी जीव के जो रहने का स्थान है उसी को पर्यावास कहते हैं। किसी एक पर्यावास में भिन्न पर्यावरणीय परिस्थितियों के कारण उपभाग बन जाते हैं। जैसे वृक्ष है तो अब वृक्ष में अभी आपको बताया तोता रहता है वृक्ष पर और पक्षी रहते हैं। तोता तो एक नाम दे दिया गया, तोते का मतलब पक्षी, यहाँ पर पक्षी आप लिखेंगे। पक्षियों का पर्यावास क्या है? वृक्ष है। लेकिन इन वृक्षों में कभी-कभी दराज पाई जाती है, तो उन दराज में क्या होता है, चींटियाँ रहने लगती हैं या छोटे-छोटे और कीड़े मकोड़े रहने लगते हैं। तो पक्षियों के लिए तो ये पर्यावास है, लेकिन चींटी के लिए क्या हो गया? सूक्ष्म आवास है। ऐसे अवस्था को, ऐसे आवास को सूक्ष्म आवास कहा जाता है। इसके बाद प्रमुख अजैव कारक है। हाँ, यहाँ पर पर्यावास और पारिस्थितिक कर्मता में अंतर बताया गया है। अभी आपको हम बता चुके हैं पीछे पर्यावास क्या है और पारिस्थितिक कर्मता यह जीव की आजीविका है। जैसे पक्षी, पक्षी की आजीविका क्या है? शिकार करना है, शिकार करना। तो इसी को कहा जाएगा पारिस्थितिक कर्मता। हम्म, शिकार करना पारिस्थितिक कर्मता कहा जाएगा ये पक्षी के मामले में। सरीसृप क्या करते हैं ये उन पर निर्भर करेगा। स्तनधारी क्या करते हैं ये उन पर निर्भर करेगा। तो इस तरह से सभी वर्गों की पारिस्थितिक कर्मता अलग-अलग होती है। याद रखिएगा, इकोलॉजी शब्द का प्रयोग पहली बार अर्नस्ट हेकल ने किया था। इनसे पहले अनेक वैज्ञानिक इकोलॉजी पर कार्य कर चुके थे, लेकिन दूसरे नाम के अधीन उन्होंने काम किया था। एक आश्चर्यजनक बात है, सामन मछली, सामन कह सकते हैं, इसकी स्पेलिंग तो सालमन होती है लेकिन हिंदी में इसको सामन लिखते हैं। ये मछली समुद्र में रहती है लेकिन अंडे देने के लिए नदियों में आती है और नदियों में अंडे देने के बाद ये मर जाती है। इसके अंडे से शिशु मछलियाँ पुनः निकलती हैं और वो फिर से समुद्र में वापस लौट जाती हैं। हम्म, ये आपको एक नई बात पता चल गई। अब प्रमुख अजैव कारक कौन-कौन से होते हैं? अभी हम आपको बता रहे थे जैविक कारक और अजैविक कारक। तो जैविक कारक में तो सभी जीवधारी हो गए, चाहे वो पौधे हों, वनस्पतियाँ हों, चाहे जंतु हों, ये सब जैविक कारक हैं। इसके अलावा इन जैविक कारक के साथ इंटरेक्शन करने वाले, अंतःक्रियाएं करने वाले अजैविक कारक कौन-कौन से हैं जो इनको प्रभावित करते हैं? तो उनमें पहला आपको तापमान मिलता है, दूसरा प्रकाश होता है, तीसरा मृदा होता है और चौथा जल होता है। जल, ठीक है। ये चार प्रमुख अजैव कारक हैं। इसके अलावा भी आगे देखते हैं अभी। तो ये अजैव कारक कैसे प्रभावित करते हैं जैविक कारक को?
पारिस्थितिक रूप से तापमान सबसे महत्वपूर्ण कारक माना जाता है। ये जीव को सर्वाधिक व्यापक रूप से प्रभावित करता है। जीव की आकार की, शरीर की, कार्य की, प्रजनन, व्यवहार, वितरण सभी तापमान द्वारा प्रभावित होते हैं। समझने के लिए आपको बता दें, आपने चाइना के लोगों को देखा होगा, उसके बाद इंग्लैंड के लोगों को आपने देखा और भारत के लोगों को आपने देखा। इनमें देखिए अंतर होता है कि नहीं। चाइना वाले सब का चेहरा एक जैसा दिखने में लगता है, आप पहचान नहीं पाएँगे। उनका कद काठी छोटा होता है और चौड़ा होता है। अमेरिका के लोग लंबे होते हैं और बहुत गोरे होते हैं। इंग्लैंड के लोग भी लंबे होते हैं और मोटे कम होते हैं, लंबे ज़्यादा होते हैं, स्लिम बॉडी होती है और गोरे होते हैं। इंडिया के लोग लंबे, चौड़े, मोटे सभी कुछ होते हैं। इन सबके रंग में भी अलग तरह का एक फ्लेवर होता है। सभी देशों के अलग अलग तरह के लोगों में अलग अलग कलर होता है। कोई सांवला, कोई गोरा, कोई बहुत गोरा है। कुछ देश के लोगों को तो ऐसा लगता है कि उनको बॉयल करके चमड़ी उकेल दी गई है। आपके दक्षिण भारत में देख लीजिए तो वहाँ लगेगा उनको जला दिया गया है, सब काले काले होते हैं। तो ये सब परिवर्तन क्यों दिखाई पड़ते हैं? तापमान के कारण। तापमान सिर्फ इतना ही नहीं प्रभावित करता है, इससे ज़्यादा आपके कार्यकी पर भी प्रभाव डालता है, आपके प्रजनन व्यवहार और वितरण पर भी प्रभाव डालता है, ऋतुओं के बदलाव पर प्रभाव डालता है, उपापचय की दर पर प्रभाव डालता है। तापमान के आधार पर ही वनस्पतियों को चार समूहों में वर्गीकृत किया गया है। एक महातापी, जिन पौधों को वृद्धि और विकास के लिए बहुत अधिक तापमान की आवश्यकता होती है, जैसे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में उगने वाले पौधे। दूसरे हैं मध्यतापी, जो पौधे कुछ समय के लिए कम ताप अवधि को भी सहन कर लेते हैं, जैसे उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में उगने वाले पौधे। और तीसरे हैं न्यून तापी, ये अधिक गर्मी या अधिक ताप को सहने में समर्थ नहीं होते हैं, नौ दस हज़ार फुट की ऊंचाई पर उगने वाले पौधे होते हैं। और महान्यूनतापी, ये पौधे अल्पाइन और उत्तरी ध्रुव क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ताप सहन करने की क्षमता के आधार पर जंतुओं को भी दो प्रकार से विभाजित किया गया है, दो विभागों में। एक को यूरीथर्मल कहा गया है, दूसरे को स्टेनोथर्मल कहा गया है।
तापमान के विस्तृत रेंज को, ज़्यादा तापमान को बर्दाश्त करने वाले जितने भी जीवधारी हैं उनको यूरिथर्मल कहा जाता है। इसके अंतर्गत स्तनधारी और पक्षी आते हैं जो हाई टेम्परेचर को भी बियर कर सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं। इसके अलावा मछलियाँ, उभयचर, सरीसृप और अधिक अधिकतर अपृष्ठधारी मतलब इन्वर्टिब्रेट जो होते हैं, ये सब स्टेनोथर्मल होते हैं। ये एक लिमिट तक का तो ताप बर्दाश्त कर पाएँगे, उसके बाद ये बर्दाश्त नहीं कर पाएँगे, इसीलिए ये सब हाइबरनेशन में चले जाते हैं, ज़मीन के अंदर चले जाते हैं। जैसे प्रतिकूल मौसम आता है तो ये की, कीचड़ झाड़ी में और कहीं ज़मीन के अंदर गहराई में छुप करके बैठ जाते हैं, क्योंकि ये स्टेनोथर्मल होते हैं। ये अधिक ताप और अधिक ठंडी भी नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं। इनकी एक रेंज होती है, उससे कम ठंडी और उससे ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, इसीलिए इनको स्टेनोथर्मल कहा गया है। लेकिन स्तनधारी और पक्षी, इनकी रेंज ज़्यादा होती है, ये अधिक गर्मी भी बर्दाश्त कर लेते हैं और अधिक ठंडी भी बर्दाश्त कर लेते हैं। तो अधिक गर्मी बर्दाश्त कर लेने के कारण ही इनको यूरिथर्मल कहा जाता है। एक खास बात यहाँ पर कुछ आपको जानकारी के लिए पॉइंट दिए गए हैं, जैसे समुद्र की गहराई कई हज़ार मीटर तक हो सकती है। इकाइनोडर्मेट जंतु केवल समुद्री जल में पाए जाते हैं। आप इकाइनोडर्मेट को आपको कक्षा ग्यारह में पढ़ाया जा चुका है। पृथ्वी पर एक दशमलव चार अरब घन किलोमीटर जल है। घन किलोमीटर लिखा है, घन मीटर ना पढ़ लेना, जिसमें से केवल दशमलव तीन छः प्रतिशत जल नदियों और झीलों में पाया जाता है, बाकी 97 परसेंट जल समुद्रों में पाया जाता है। और समुद्रों में पाया जाने वाला जो जल होता है वो खारा होता है, वो सामान्य उपयोग में नहीं आता है। तो पहला आपको हमने अजैविक कारक बताया था तापमान, दूसरा अजैविक कारक है प्रकाश। ये भी एक महत्वपूर्ण पारिस्थितिक कारक है और जीवधारियों को प्रभावित करता है। इसका पौधों पर क्या प्रभाव पड़ता है? पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में पर्णहरिम का निर्माण करते हैं, जिसकी सहायता से प्रकाश संश्लेषण होता है। प्रकाश पादप अंगों का तापमान बढ़ा देता है, जिसके कारण पादप की क्रियाएँ प्रभावित होती हैं। तापमान द्वारा, प्रकाश द्वारा तापमान में वृद्धि होती है, जिससे वाष्पोत्सर्जन की दर परिवर्तित होती है। रंध्र के खुलने तथा बंद होने के लिए भी प्रकाश की आवश्यकता होती है। कक्षा ग्यारह में आपको पढ़ाया गया है। प्रकाश की उपस्थिति कुछ हद तक पादपों के वितरण को भी प्रभावित करती है। अभी हम यहीं पीछे पढ़ा चुके हैं आपको।
तापमान और वर्षा, ये दोनों कारक निर्धारित करते हैं कि किसी क्षेत्र में कैसी वनस्पति होगी। इसी तरह से और आगे देखते हैं। तीसरा कारक है मृदा। पहला कारक आपको पढ़ाया तापमान, दूसरा कारक आपको पढ़ाया प्रकाश, तीसरा कारक मृदा। मृदा भी अजैविक कारक है और यह जीवधारियों को प्रभावित करती है। देखिए, पादप वृद्धि योग्य भूमि की ऊपरी सतह मृदा कहलाती है। भूमि की वो सतह जिसमें पौधों की जड़ें वृद्धि करती हैं, उसी को मृदा कहते हैं। मृदा में खनिज पदार्थों के साथ साथ अनेक जैवीय घटक भी समाहित होते हैं। इसी कारण मृदा को सॉइल कॉम्प्लेक्स यानी जटिल मृदा कहते हैं या मृदा जटिल कहते हैं। मृदा जटिल का निर्माण खनिज पदार्थ, मृदीय जैव पदार्थ अथवा ह्यूमस, मृदीय जल और मृदीय वायु तथा जैविक घटकों के द्वारा होता है। अब आपको फिर से हम ये पैराग्राफ बता दें। मृदा का निर्माण एक जटिल प्रक्रम है। जब आपसे पूछा जाए कि मृदा का निर्माण कैसे होता है, तब आप ये उत्तर लिखेंगे। मृदा का निर्माण एक जटिल प्रक्रम है। मृदा में खनिज पदार्थों के साथ साथ अनेक जैवीय घटक भी शामिल होते हैं। इसी कारण मृदा को मृदा जटिल कहा जाता है। मृदा जटिल का निर्माण खनिज पदार्थ, मृदीय जैव पदार्थ अथवा ह्यूमस, मृदीय जल, मृदीय वायु तथा जैविक घटकों के द्वारा होता है। इतना आप बताएँगे। और विभिन्न स्थानों की मृदा की प्रकृति व गुण भी भिन्न भिन्न होते हैं। तो मृदा की प्रकृति व गुण निम्न कारकों पर निर्भर करते हैं। उस क्षेत्र की जलवायु कैसी है, मृदा का स्थानापन्न मतलब कि स्थानापन्न मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर व्यवस्थित कर देना। जैसे नदियाँ जो है एक जगह की मिट्टी बहा करके दूसरी जगह ले जाती हैं और वहाँ छोड़ देती हैं, रेती बन जाती है ना, या फिर बरसात के मौसम में बाढ़ आती है तो उस समय भी मिट्टी इधर की उधर बहती रहती है और कहीं से बह करके जाती है और कहीं जम जाती है। तो इस प्रकार की मिट्टी को स्थानापन्न कहते हैं।
चट्टानों की अपचय क्रिया, चट्टानें टूटती रहती हैं तो उनसे जो मृदा निकलती है और मृदा के विकास की प्रक्रिया, बहुत सी ऐसी प्रक्रियाएँ अपनाई जाती हैं जिससे मृदा का विकास होता है। मृदा का सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या है? उसकी जल धारण क्षमता। आप जानते हैं बलुई मिट्टी में जल धारण क्षमता बिल्कुल बिल्कुल कम होती है और दोमट मिट्टी में उससे अधिक होती है, चिकनी मिट्टी में सबसे अधिक होती है। तो जिसमें सबसे अधिक जलधारण क्षमता हो वो सबसे अधिक अच्छी मिट्टी कहलाती है। मृदा में जलधारण क्षमता के साथ साथ उसकी पीएच, खनिजों की उपस्थिति तथा स्थलाकृतिकी किसी क्षेत्र की वनस्पति के निर्धारण हेतु महत्वपूर्ण होते हैं। पेड़ पौधों का प्रकार वहाँ पाए जाने वाले जंतुओं का निर्धारण करता है। जलीय पर्यावरण में जलाशय की तली के गुण उस स्थान के जंतुओं के वितरण का निर्धारण करते हैं। तली पर पाए जाने वाले इन जंतुओं को नितलस्थ या बेंथिक जंतु कहा जाता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया ना? नीचे देखिए लाल कलर से लिखा है सब्सक्राइब, उसको टच करिए और बेल आती है ऑल पर प्रेस करिए। इधर लेफ्ट साइड में लाइक बटन पर टच करिए। इसके बाद देखिए अब आपको यहाँ पर जो आपने पढ़ा है उस नॉलेज को चेक करने के लिए कुछ प्रश्न दिए गए हैं। इन प्रश्नों को कॉपी में लिखिए और इनका उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है इकोलॉजी की परिभाषा दीजिए। दूसरा प्रश्न है पृथ्वी पर पादपों के वितरण को प्रभावित करने वाले दो प्रमुख कारण कौन से हैं? तो कारण या कारक, कारण को आप कारक भी समझ सकते हो। तीसरा है अंतर बताना है आपको, पर्यावास व पारिस्थितिक क्रमता में अंतर, यूरी हेलाइन व स्टेनो हेलाइन में अंतर। अगली हेडिंग है अजैव कारकों के प्रति अनुक्रियाएं, और ये हेडिंग हम आपको अगले पार्ट में बताएंगे, इसीलिए वीडियो को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ज़रूरी है। कोई सजेशन, कोई सुझाव कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। पढ़ते रहिए, ध्यान से पढ़िए, नोट्स बनाते रहिए, अच्छे से तैयारी करिए। Okay, thank you.